Hello Everyone, आज का मेरा ये वीडियो जिस टॉपिक पर बेस्ड है वो है coastal landforms created by erosion and deposition. आज अपने इस वीडियो में हम कॉन्टिनेंट्स एंड ओशियन फ्लोर पर क्रिएट हुए different features like gulf, isthmus, islands, peninsula, cape etcetera के बारे में डिटेल से जानेंगे। जब कभी हम मैप की स्टडी करते हैं तो इन जियोग्राफिकल टर्म के बारे में ज़रूर पढ़ते हैं। ये सभी लैंड फीचर्स अर्थ के इंटरनल एंड एक्सटर्नल फोर्सेस के लॉन्ग टर्म प्रोसेस के कारण क्रिएट हुए हैं। प्रत्येक लैंड फीचर्स को उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स के according by the name define किया जाता है। हमारी earth crust several large plates से मिलकर फॉर्म हुई है, जिस पर continents and oceans both stand करते हैं। इन upstanding continents and low lying oceans basin के बीच एक बैलेंस रहता है, जिसे आइसोस्टैटिक बैलेंस कहा जाता है। लैंड एंड ओशियन के बीच में क्रिएट हुए ये oceanic features आइसोस्टेसी या भू संतुलन के रेफरेंस के अकॉर्डिंग एक्सप्लेन किए जाते हैं। ओशियन सरफेस पर Erosion and Deposition द्वारा फॉर्म्ड लैंड फीचर्स के बीच डिवाइडेशन इम्पॉसिबल है। हालांकि इन लैंड फॉर्म्स की कैरेक्टरिस्टिक्स डिफरेंट होती है, फिर भी जिस प्रोसेस के द्वारा वो क्रिएट होते हैं वो आपस में एक दूसरे से रिलेट करती हैं। आइए इन्हीं लैंड फीचर्स में सबसे पहले जानते हैं Isthmus के बारे में। अगर हम Isthmus को हिंदी लैंग्वेज टर्म के अकॉर्डिंग समझने की कोशिश करते हैं तो इसे थल संधि या भूडमरू मध्य कहा जाता है। मीन्स लैंड का वो सकरा या नैरो पार्ट जो टू लार्ज लैंड मासेस या कॉन्टिनेंट्स को आपस में जोड़ता है और टू लार्ज वाटर बॉडीज़ या सीज को एक दूसरे से सेपरेट या अलग करता है। अगर हम वर्ल्ड मैप पर इसको समझने या जानने की कोशिश करते हैं तो हम देखते हैं कि Isthmus of Suez Africa and Asia continents को आपस में एक दूसरे से कनेक्ट करती है। Similarly Isthmus of Panama Pacific and Atlantic oceans को सेपरेट करते हुए North America and South America के लार्जर लैंड मासेस को आपस में एक दूसरे से जोड़ती है।
अब जानते हैं Gulf के बारे में। जब हम जियोग्राफिकल फीचर Gulf की बात करते हैं तो देखते हैं कि जब ओशियन वाटर किसी ऐसे भूभाग में इंटर करता है जो सिर्फ वन साइड से संकीर्ण रूप से खुला होने के अलावा लगभग सभी ओर से लैंड से घिरा रहता है, Gulf कहलाता है। Gulf यूजुअली कॉन्टिनेंटल मासेस में घिसाव या सिंपल वर्ड में हम ये भी कह सकते हैं कि कोस्टल Erosion के कारण फॉर्म होती है। ओशियन सरफेस पर चलने वाली करंट्स अपने साथ मड एंड सैंड लाकर कॉन्टिनेंटल कोस्टल रीजन के पास गहरी दरारों को भर देती है। अगर हम एग्जाम्पल की बात करेंगे तो अरेबिया एंड एशियन मेनलैंड के बीच में situated Persian Gulf Arabian Sea का ही एक पार्ट है। ये Gulf अरेबियन सी से Strait of Hormuz and the Gulf of Oman के द्वारा कनेक्टेड है। Other famous gulfs Gulf of Mexico, Gulf of Guinea, Gulf of Alaska and Gulf of Aden है। अब जानते हैं ऐसे ही एक जियोग्राफिकल टर्म Bay के बारे में। ये एक ऐसी चौड़ी, घुमावदार, कटी-फटी कोस्ट लाइन होती है जो यूजुअली टू मेनलैंड के बीच सिचुएटेड होती है, जो Bay कहलाती है। Gulf और Bay के बीच के डिफरेंस को इस तरह समझा जा सकता है कि जब दो मेन लैंड के बीच किसी वाटर बॉडीज़ का इंटरिंग पॉइंट सकरा और इंटीरियर पार्ट चौड़ा हो तो इसे Gulf कहते हैं, जबकि इसके ठीक विपरीत अगर प्रवेश चौड़ा और इंटीरियर पार्ट सकरा हो तो इसे Bay कहते हैं। कभी-कभी कोस्ट लाइन में Erosion के कारण ओशियन वाटर कॉन्टिनेंट्स के इंटीरियर पार्ट्स में इंटर कर जाता है और पानी के तेज फ्लो के कारण कॉन्टिनेंट के किनारे की सॉफ्ट रॉक्स के टूट जाने के कारण ये ओशियन वाटर के लिए प्रवेश द्वार बना देता है, जो Bay का रूप ले लेती हैं और टू मेन हेडलैंड के बीच में वैकल्पिक अंडाकार आकृति बन जाती है, जिन्हें मिनी बेस कहा जाता है। Bay of Bengal इसी isostatic adjustment and erosional forces का ही एग्जाम्पल है। नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट की Cape Cod Bay भी ओशियन में फ्लो करने वाली long shore drifts and isostatic adjustment का ही एग्जाम्पल है। मैन इन बेज का बेस्ट यूज़ इन्हें हार्बर्स में कन्वर्ट करके करता है।
अब हम जिस कोस्टल लैंडफॉर्म के बारे में जानेंगे वो है Cape. Cape या अंतरीप कॉन्टिनेंट का नुकीला भाग होता है जो लार्ज ओशियन वाटर में अंदर तक निकला होता है। Cape के क्रिएट्स होने का जनरल प्रोसेस भी Erosion है। अब जानते हैं कोस्टल Erosion के द्वारा फॉर्म हुए एक और लैंड फीचर Strait के बारे में। Strait टू कॉन्टिनेंट के बीच पानी के ऐसे तंग मार्ग को कहते हैं जो टू लार्ज वाटर बॉडीज़ को कनेक्ट करता है। इसका जियोग्राफिकल शेप डमरू जैसा होने के कारण इसे जल डमरू मध्य भी कहते हैं। रशिया और अमेरिका के बीच सिचुएटेड बेयरिंग Strait इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, जो Arctic Ocean, Bering Sea and North Pacific Ocean को आपस में कनेक्ट करती है। इसी तरह साउथ इंडिया और श्रीलंका के बीच situated Palk Strait Bay of Bengal and Indian Ocean को कनेक्ट करता है। अब बात करते हैं पेनिनसुला या प्रायद्वीप के बारे में। अगर हम प्रायद्वीप या पेनिनसुला को डिफाइन करेंगे तो ये वो लैंड एरिया है जो ऑलमोस्ट थ्री साइड से ओशियन वाटर से घिरा होता है और मेन लैंड से Isthmus के द्वारा कनेक्ट होता है। ये एक ऐसा जियोग्राफिकल फीचर है जो हमें प्रत्येक कॉन्टिनेंट में देखने को मिलता है। अरेबियन पेनिनसुला वर्ल्ड का लार्जेस्ट पेनिनसुला है जो एशियन मेनलैंड को कनेक्ट करता है और तीनों तरफ Persian Gulf, Arabian Sea and Red Sea से घिरा हुआ है। इसके अलावा Iberian Peninsula of Europe and Indian Peninsula भी इसके बेस्ट एग्जाम्पल हैं। अब जानते हैं आइलैंड्स के बारे में। आइलैंड या द्वीप भूमि का वह भाग है जो चारों ओर से ओशियन वाटर से घिरा रहता है। जब कभी ओशियन में एक ही प्लेस पर कई आइलैंड्स एक साथ सिचुएटेड होते हैं तो इन्हें आर्किपेलागो कहा जाता है। एग्जाम्पल के लिए लक्षद्वीप आइलैंड 36 आइलैंड्स का एक ग्रुप है, जबकि अंडमान एंड निकोबार 300 आइलैंड्स का ग्रुप है। एंड कैरेबियन आइलैंड्स जो कैरेबियन सी में सिचुएटेड है आर्किपेलागो के बेस्ट एग्जाम्पल हैं। ग्रीनलैंड वर्ल्ड का लार्जेस्ट आइलैंड है जो नॉर्थ अमेरिका से तो कनेक्टेड है, लेकिन राजनयिक तौर पर इस पर यूरोप के देश डेनमार्क का अधिकार है।
अब जानते हैं ओशियन एंड लैंड के बीच फॉर्म हुए ऐसे ही एक लैंड फीचर डेल्टा के बारे में। डेल्टा ऐसे भूभाग को कहा जाता है जो रिवर्स के द्वारा बहा कर लाए गए सैंड एंड ग्रेवल्स के डिपोजिशन के द्वारा फॉर्म होते हैं। मेनली नदियों के मुहाने पर जहां वह किसी समुद्र या झील में गिरती हैं। रिवर्स के फ्लो की लास्ट स्टेज पर ढलान कम होती है और उसमें उसके साथ बहकर आए अवसादों की अधिकता होती है, जिससे नदी की परिवहन शक्ति कम हो जाती है और अवसाद एक जगह एकत्रित होने लगते हैं। नदी का वेग कम होने के कारण ओशियंस में गिरने के पहले ये कई पार्ट में डिवाइड हो जाती है, इसलिए सिंपली डेल्टा ट्रायंगल शेप में होता है। अब जानते हैं ऐसे ही एक लैंड फीचर लैगून के बारे में। लैगून कोस्टल रीजन के पास फॉर्म हुए खारे पानी की एक झील है जो ओशियन से अलग हो जाती है। कई बार नदियों के मुहाने पर ओशियन करंट्स या विंड्स बालू मिट्टी के टीले बनाकर वाटर एरिया को ओशियन से अलग कर देती है और उन एरिया में ओशियन वाटर नहीं पहुंच पाता, जो लैगून की फॉर्मेशन करता है। इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट पर उड़ीसा की चिल्का और आंध्र प्रदेश की पुलिकट झीलें इसी प्रकार बनी हैं। तो ये था कोस्टल Erosion के द्वारा क्रिएट हुए different ocean and land features का डिटेल एक्सप्लेनेशन। मैंने अपने previous video major landforms of the earth में लिथोस्फीयर पर क्रिएट हुए different landforms such as mountain, valleys, plateaus and plains के बारे में भी डिटेल से बताया था। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जाकर इसे ज़रूर देखें। अगर आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में व्यूज़ बताएं, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और न्यू अपडेट्स देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then keep learning and stay safe. Thank you.